क्वेश्चन नंबर देखो तेरह, आठ के प्रथम पंद्रह गुणजों का योग ज्ञात कीजिए। गुणज मतलब क्या होता है? देखिए आठ का गुणज मतलब कि आठ के पहाड़ा में आने वाला संख्या। तो पहला आठ के पहाड़ा में कौन संख्या आता है? आठ। दूसरा कौन आता है? सोलह। तीसरा चौबीस। समझ में आ रहा है? और टोटल कै गो पद है? पंद्रह गो पद है। टोटल पंद्रह गो पद है। तो पंद्रह पदों का योग ज्ञात करना है। समझ में आ गया? तो देखिए ए बराबर कितना है? आठ। डी बराबर कितना? आठ। यहां से लिखो या तो ए टू में से ए वन घटा लो, मिलेगा आठ ही ना। तो यहाँ पे डी बराबर आठ। अब यहाँ पे देखिए ये क्या है? एन है, एन बराबर पंद्रह। समझ में आया? मतलब आठ के पहाड़ा में आने वाला कै गो संख्या है? पंद्रह गो, पंद्रह पद है ना ना तो एन बराबर कितना हो गया? पंद्रह। तो देखिए निकालना क्या है? पंद्रह गुणजों का योग, यानी एस पंद्रह निकालना है। समझ में आ गया? तो देखिए एस एन का फॉर्मूला लगाएंगे, एस एन बराबर एन बटा two, two A plus N minus one into D. S N के जगह पर कितना? पंद्रह बराबर एन के जगह पर पंद्रह बटा दो, दो गुना ए आठ है, फिर प्लस एन पंद्रह माइनस वन, डी कितना? आठ है। एस पंद्रह बराबर नहीं कटेगा तो पंद्रह बटा दो लिखाएगा, यहाँ से गुना हो जाएगा सोलह, फिर प्लस यहाँ से घट जाएगा चौदह गुना आठ। एस पंद्रह बराबर पंद्रह बटा दो, सोलह के सोलह लिखेंगे प्लस यहाँ से गुना करा देंगे तो ये मिलेगा एक सौ बारह। एस पंद्रह बराबर पंद्रह बटा दो इंटू जोड़ेंगे तो कितना मिलेगा? एक सौ अट्ठाईस। यहाँ से देखिए दो से कटेगा, कै बार में कटेगा? छः चार चौसठ हो गया ना, यानी एस पंद्रह बराबर पंद्रह गुने चौसठ कराएंगे तो कितना मिल जाएगा? नौ सौ साठ। ये हो गया आपका आंसर।